पच्चीस जून की शुरुआत में आप सबका स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं कि एक स्थान पर रहते अनेक आत्माओं की सेवा करने वाले लाइट माइट संपन्न भवा। जैसे लाइट हाउस एक स्थान पर स्थित होते दूर दूर की सेवा करता है, उसको कई किलोमीटर दूर तक आपको उसकी लाइटें घूमती हुई दिखाई देती हैं, जो कि बताती हैं कि हाँ ये राइट डायरेक्शन है कि रॉन्ग डायरेक्शन है, यहाँ पे आना है कि नहीं आना है, यहाँ पे तट पास में है कि दूर है यहाँ से। ऐसे आप सभी एक स्थान पर होते अनेकों की सेवा अर्थ निमित्त बन सकते हो। एक ही स्थान पर रहते मेडिटेट करते, जैसे हम अमृत वेला करते हैं, अर्ली मॉर्निंग मेडिटेशन करते हैं, और आप सारे जगत में, पूरे विश्व में आप अच्छी वाइब्रेशंस फैला सकते हो, आत्मा को सुख, शांति, प्रेम, खुशी, आनंद दे सकते हो, ताकि वो अपने जीवन में सही निर्णय ले पाए उस शांति के द्वारा, उस सुख के द्वारा, उस खुशी के द्वारा। अनेकों की सेवा अर्थ निमित्त बन सकते हो। इसमें सिर्फ लाइट माइट से संपन्न बनने की आवश्यकता है, परमात्मा की लाइट और परमात्मा की ताकत से। मन बुद्धि सदा व्यर्थ सोचने से मुक्त हो। व्यर्थ में क्या होता है, अगर ऐसा होता, अगर ऐसा ना हो जाए, अगर ऐसा हो जाए तो ये अच्छा होता, ये सारी चीज़ें हो गई हमारा व्यर्थ सोचना है। जो भी प्रेजेंट में हो रहा है उसमें रहना बहुत ज़रूरी है। क्या हो सकता था, क्या हो सकता है, क्या होने वाला है फ्यूचर में, उसको हमें सोचना नहीं है, अभी प्रेजेंट को एंजॉय करना, तब कहेंगे कि हम व्यर्थ मुक्त हैं। तो मन बुद्धि सदा व्यर्थ सोचने से मुक्त हो, मन मना भव के मंत्र का सहज स्वरूप हो। परमात्मा को याद करना, मन को मनाना और परमात्मा से जोड़ने, उसका सहज स्वरूप हो। मनसा शुभ भावना श्रेष्ठ कामना, क्या हो मनसा में, माइंड में, हमारे मनों में जो संकल्प चलते हैं वो शुभ भावना के हो सर्व आत्मा प्रति, श्रेष्ठ कामना के हो, श्रेष्ठ वृत्ति, उनके प्रति एटीट्यूड हमारा अच्छा हो, है ना, और श्रेष्ठ वाइब्रेशन से संपन्न हो, तो यह सेवा सहज कर सकते हो। यही मनसा सेवा है। तो व्यर्थ से पहले मुक्त होना चाहिए, है ना। मैंने उसके लिए इतना किया, वो पता नहीं मेरे लिए करेगा नहीं करेगा, मैं शुभ भावना रखूँ ना रखूँ, मैं उसके बारे में अच्छा सोचूँ ना सोचूँ ना, ये नहीं चीज़ है, ये व्यर्थ में चला जाता है। तो अगर हमारी बुद्धि एकदम प्लेन सिंपल है, परमात्मा को अर्पण की हुई बुद्धि है, तो उसमें चाहे वो आत्मा हमारा बुरा भी सोचे हो, लेकिन हम तब भी उसके लिए शुभ भावना, शुभ कामना, शुभ वृत्ति, शुभ श्रेष्ठ वाइब्रेशन रखेंगे, श्रेष्ठ वृत्ति रखेंगे उसके प्रति, ताकि उनका कल्याण हो और हम परमात्मा की नज़र में ऊंचे बने। ओम शांति।